नमस्कार दोस्तों मैं हितेश गुपता स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने चनल मार्केटिंग फंडास पे दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं डिवाइस टार्गेटिंग किस तरीके से हम गूगल एड्स में कर सकते हैं दोस्तों एड्स बनाते वक्त हमें बहुत सारी टार्गेटिंग अलग अलग टार्गेटिंग होती है आपका कॉंटेंट टार्गेटिंग होती है वैसे डिवाइस टार्गेटिंग होती है तो उन सबके ओपर भी वीडियो मैंने आपको इससे पहले बताए हैं तो इसमें मैं आँगा डिवाइस टार्गेटिंग ऐसे करें और अपनी स्पेसिफिक अगर आप चाहते हो कि मैं सिर्फ मोबाइल पर ही अपने ओडियोंस को एड दिखाना चाहता हूं तो आप स्पेसिफिकली डिवाइस टार्गेट करके भी आप उसी डिवाइस पर अपने एड चला सकते ह तो इस परपस के लिए डिवाइस टार्गेटिंग यूज होती है तो कैसे होगा वो इस वीडियो में प्रैक्टिकली हमने बताया है चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और सीखते हैं तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे डिवाइस टार्गेटिंग के बारे हैं क्यो mai संफावेयर में उन में से कोई ना कोई आपको आर्डेंस टारगेटिंग करनी पड़ेगी, एक खोड़ी लटेंग, और देवार टारगेटिंग तो अपने विजीटर अपने ओडिनस को सो करने के लिए इन में से आपको जो टार्गेटिंग है वो आपको यूज करनी ही होगी ठीक है तो हमने आपको और इस चार्गेटिंग बताया अब कैसे कर सकते हो स्पेसिफिकली डिवाइस के साब से जब भी आपको एक्एम्पेण बनाओगे ठीक है तो अब जैसे आपने campaign में objective या goal चूश करा हो उसके बाद campaign type अब जब अगर आप search campaign यहाँ पर select करते हो तो वहाँ पर आपको अगर सिर्फ mobile पर दिखाना है तो आप call only अड़ दिखा सकते हो ठीक है तो बड़ उसमें specifically आपको device का नहीं आएगा जो कि देखे आप जब display advertisement में जाओगे या video ads में जाओगे या discovery ads में जाओगे तब आपको वह option आता है तो जैसे कि हमने यहाँ पर like website डाल दी हमने और अब यहाँ हमने continue करा ठीक है तो device targeting अगर search ads में करना है या like mobile पर हमें ads चलाने तो generally maximum call only ads ही use होते हैं ठीक है तो अब क्योंकि अब यहाँ पर जो हम device targeting कर रहे हैं उसका option कहा आता है मैं आपको दिखा देता हूं जब आप campaign यहाँ पर बनाओगे इस तरीके से तो यहाँ पर अब जो device targeting है ना दोस्तो device targeting का मतलब यह नहीं है कि उसमें हम audience targeting या फिर हम content targeting नहीं करेंगे उन में से तो हम चूज करेंगे हमें content targeting और इस तरगेटिंग कौन से तरगेटिंग करनी है मगर उसके साथ साथ audience को हमें add दिखाना कहा है वो हम साथ में चूज करते हैं छीक है वो जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर आप additional settings में आओ Additional Settings में आप device पर आओ ठीक है यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ है device targeting ठीक है तो device में अगर सारे devices पर करना है तो ठीक है अगर आपको specific किसी device पर करना है like आपको सिर्फ mobile पर करना है तो आप ये दोनों हटा दो तो इससे क्या होगा दोस्तों कि आपका मालने जो product सिर्फ app है आप किसी app को promote कर रहे हो या फिर आपका product है आपका custom हरी सारा mobile पर है desktop पर ही नहीं ठीक है या फिर आपको mobile पर नहीं करना आपको desktop पर laptop पर करना है तो आप computer कर लो ये हटा दो mobile तो इस तरीके से दोस्तों आप other targeting जो की audience और content targeting के साथ साथ आप specifically device targeting भी कर सकते हो वो particular devices पे जहां पर आपका audience है या जहां आप इस option को choose करके आप कर सकते हो तो दोस्तों तो तीन तरीके से हमने आपको बताया है इस series के अंदर audience targeting, device targeting और आपका content targeting उमीद करता हूं समझ में आया होगा दोस्तों पूरी series अच्छे से देखने के लिए और beginner to advanced level तक Google ads सीखने के लिए प्लीज सब्स्राइब कीजे और तो दोस्तों आज हमने जाना device targeting के बारे में उमीद करता हूं आपको समझ में आया होगा दोस्तों इसी तरीके से हमने आपको इस series की शुरवात से एक एक चीज़ बताते आ रहे हैं तो दोस्तों अगर अभी तक आपने ये series के लिए subscribe नहीं करा या हमारे channel को भी subscribe नहीं करा ह तो दोस्तों प्लीज कर लिजे क्या कि आपको Google Ads के हर वीडियो का notification मिले आपको idea लगे और आप easily इन सारी की सारी Google Ads के साथ जितनी सीरिजम लेकर आ रहे हैं उनका benefit उठाबाओ तो दोस्तों प्लीज चैनल को like कीजे, share कीजे, subscribe कीजे, bell icon ज़रुद अपाईएगा, thank you for watching marketing fundals